नमस्कार दोस्तों, तो आखिर वो दिन आ ही गया जब ayodhya की तरह kashi में भव्य मंदिर बनेगा। kashi की gyanvapimasjid के नीचे एक बड़ा मंदिर मौजूद है। आखिर आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की रिपोर्ट में क्या खुलासा हुआ है? एक तरफ जहां भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण यानी कि एएसआई ने यह दावा किया था कि ayodhya में स्थित बाबरी मस्जिद ढांचे के नीचे rammandir के अवशेष मिले थे, जिस आधार पर आज ayodhya में प्रभु श्री राम का भव्य मंदिर बनकर तैयार हो पाया है, ठीक वैसे ही एएसआई की सर्वे रिपोर्ट में kashi की gyanvapimasjid के नीचे एक बड्ढे मंदिर के होने का बड्ढा खुलासा हुआ है। तो क्या वाकई में gyanvapimasjid के नीचे एक बड्ढा मंदिर मौजूद है, जिस तरह से मुगलों ने ayodhya के rammandir को तोड़कर बाबरी मस्जिद का निर्माण करवाया था, तो क्या उसी प्रकार banaras के बड्ढे हिंदू मंदिर को तोड़कर नवाब मस्जिद बनाई गई है? चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, आप तो जानते हैं कि आज जो ayodhya में भव्य rammandir बनकर तैयार हुआ है, वह असंख्य हिंदू सनातनी हों के कड़े संघर्ष और बलिदान के बाद आज हमें नसीब हुआ है। बात है 1528 की, जब बाबर के सेनापति मीर बांकी ने इस्लामीकरण के उद्देश्य से ayodhya के अति प्राचीन rammandir को तोड़कर उस जगह पर बाबरी ढांचा खड़ा किया था, जिसका नाम 1940 के पहले बाबरी मस्जिद ना होकर मस्जिद ए जन्मस्थान था। ठीक वैसे ही इस्लाम धर्म को फैलाने के उद्देश्य से इन मुस्लिम आक्रांताओं ने भारत देश के कोने-कोने में फैले अति प्राचीन हिंदू मंदिरों को तोड़कर उस जगह मस्जिद, दरगाह और इबादतगाह बना दिए। ऐसे में kashi banaras से एक और चौंकाने वाली खबर आ रही है। जी हां दोस्तों, श्री kashivishwanath mandir के बगल में बनी gyanvapimasjid की एएसआई सर्वे रिपोर्ट को गुरुवार 25 जनवरी के दिन अदालत ने सभी के लिए सार्वजनिक कर दी है। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की रिपोर्ट आ चुकी है, जिसमें कई बड़े खुलासे हुए हैं। एएसआई की हाल ही की सर्वे रिपोर्ट में कुल 32 ऐसे साक्ष्य मिले हैं जिससे यह पता चलता है कि kashi में स्थित gyanvapimasjid के नीचे एक बड़ा हिंदू मंदिर मौजूद था। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि हिंदू पक्ष ऐसा दावा करते हैं कि gyanvapimasjid के नीचे 100 फीट ऊंचा आदि स्वयंभू विश्वेश्वर नाथ ज्योतिर्लिंग स्थित है। इसलिए याचिकाकर्ताओं ने इस बात की जांच के लिए gyanvapimasjid के वैज्ञानिक जांच पर जोर दिया। इस आधार पर अदालत ने कोर्ट कमिश्नर नियुक्त करते हुए एएसआई से सर्वे करवाया था। साल 2021 में वाराणसी की सिविल जज senior division fast track court से gyanvapimasjid के की मंजूरी दे दी गई। इस सर्वेक्षण में नवाब मस्जिद के सभी बंद कमरे, जिस पर ताला जड़ा हुआ था, से लेकर मस्जिद की दी दीवार, फर्श और कुएं तक की जांच करवाई गई। साथ ही इस जांच की वीडियोग्राफी और फोटोशूट भी किया गया।
फिर 21 जुलाई 2023 को वाराणसी जिला अदालत ने हिंदू पक्ष की बात सुनी। पूज्य सरकार का संदेश, इस पुस्तक का बीजारोपण एक घटना के कारण हमारे मन में हुआ। एक बच्चे को हमने बहुत करीब से देखा, जिसका परिवार संस्कारमय था। पूरा परिवार बहुत अच्छा था, लेकिन उसके बहक जाने के बाद, दूसरे मजहब में जाने के बाद, माता पिता ने रोकर जो घटना बताई, उसके बाद हमारे अंदर गुरु प्रेरणा से एक भाव जागृत हुआ कि उस बच्चे को मिली संगत ने उसका दिमाग बदल दिया। कहीं हमारा सनातन धर्म पूरा न बदल जाए। जब हमने उस बच्चे से पूछा कि सनातन धर्म में क्या कमी है जो तुमने मजहब को बदला, तो वो जवाब नहीं दे पाया। वो बोला कि हमें पता ही नहीं कि सनातन धर्म में विशेषताएं क्या हैं। तब फिर हमारी उससे बात हुई। वर्तमान में जो गुरु प्रेरणा लगी उसको हमने समझाया, बताया, तो भगवत कृपा से वह सनातन की ओर है और बहुत जल्दी ही सनातन धर्म में होगा। इसलिए प्रत्येक पाठक के लिए यह पुस्तक आवश्यक है। उस बच्चे को मिली संगत ने उसके दिमाग को ऐसा बदला जिसने हमारे दिल को झकझोर दिया और हमें लगा कि हमें पूरे देश के बच्चों को, जो हमारा ही परिवार है, उन्हें कुछ ऐसा सौंपना चाहिए जिससे बच्चों को पता हो कि हमारा सनातन धर्म क्या है। यदि कोई उनसे पूछे तो उसका मुंह तोड़ जवाब होना चाहिए हमारे प्रत्येक सनातनी बच्चे के पास। उन लोगों के लिए मुंह तोड़ जवाब होना चाहिए जो सनातन धर्म के विषय में दुष्प्रचार करते हैं, इसे अन्य मजहबों की तुलना में कमतर बताते हैं। मैं अपने सारे बच्चों को यह पुस्तक सौंप रहा हूं ताकि यह पुस्तक उनको जीवन भर काम आएगी और वे अपनी सनातन संस्कृति को समझ पाएंगे। मेरे बच्चों, वर्तमान परिस्थितियां बहुत विचित्र हैं। भौतिकवाद का युग है। संसाधनों के पीछे व्यक्ति भाग रहा है, साधनों के पीछे भाग रहा है, समाज साधनाहीन होता जा रहा है। ऐसी परिस्थितियों में पाश्चात्य संस्कृति ने हमारे भारत के बच्चों के मन मस्तिष्क को बदल के रख दिया है। आजकल साधन के युग में साधन को पकड़कर धन संपत्ति अमीरी पाकर बच्चे बढ़े तो हो रहे हैं, लेकिन संस्कारहीन हो रहे हैं। उनमें न तो प्रेम है, न करुणा है, न शांति है, न मोक्ष की कामना है। और जब संस्कृति ने हमारे भारत के बच्चों के मन बदल के रख दिया है, आजकल साधन के युग में साधन को पकड़कर धन संपत्ति अमीरी पाकर बच्चे बड्डे तो हो रहे हैं, लेकिन संस्कारहीन हो रहे हैं। उनमें न तो प्रेम है, न करुणा है, न शांति है, न मोक्ष की कामना है। पम श्री धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री कहते हैं कि जब जब इस धरा पर धर्म की हानि होती है, भगवान उसे स्थापित करने के लिए अवतार लेते हैं और भूभार हरण करते हैं। त्रेता में श्री राम, द्वापर में श्री कृष्ण के रूप में भगवान ने अवतार लिया था।
वर्तमान कलिकाल में भगवान श्री आदि शंकराचार्य जी ने इस धरा पर सनातन धर्म की पुनर्स्थापना की थी। आज पुनः ब्रह्मनिष्ठ साधु संतों की तपोभूमि भारत माता उसी प्रकार से सनातन धर्म की पुनर्स्थापना मांग रही है। इस कार्य को करने का बीड़ा उठाया है संतों के लाडले एवं श्री bageshwar हनुमान जी के प्रिय कृपा पात्रपम श्री धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री ने, जिन्हें श्री bageshwardhamsarkar के नाम से जाना जाता है। सनातन धर्म क्या है? वर्तमान परिस्थितियां बहुत विचित्र हैं, भौतिकवाद का युग है, व्यक्ति संसाधनों के पीछे भाग रहा है, समाज साधनाहीन होता जा रहा है। जागो सनातनी, जागो मेरी अपनी आत्माओं। इस पुस्तक को लिखते समय हमने यह ध्यान दिया है कि हमारे सभी पाठकों तक सनातन धर्म की संक्षिप्त और तथ्यपूर्ण जानकारी पहुंचे, इसलिए हमने सनातन धर्म के ग्रंथों का, सनातन के हमारे महापुरुषों का, सनातन के सिद्धांतों का, सनातनियों के लक्षणों का परिचय दिया है। मेरे प्यारे प्यारे बालक बालिकाओं, इस पुस्तक को ध्यानपूर्वक हमारे सभी विद्यार्थी पढ़ें और उनके माता पिता भी इस बात का ध्यान रखें कि वे अपने बच्चों को यह पुस्तक कम से कम एक बार अवश्य आरंभ से अंत तक पूरी पढ़ाए। आजकल साधन के युग में साधन को पकड़कर धन संपत्ति अमीरी पाकर बच्चे बड्डीढ़े तो हो रहे हैं, लेकिन संस्कारहीन हो रहे हैं। उनमें न तो प्रेम है, न करुणा है, न शांति है, न मोक्ष की कामना है। और जब संस्कृति ने हमारे भारत के बच्चों के मन मस्तिष्क को बदल के रख दिया है आजकल साधन के युग में, और जब दूसरे मजहब का कोई व्यक्ति नए रूप में उनके सामने कुछ बोलता है या सनातन धर्म को नीचा दिखाता है और अपने और अपने मजहब को ऊंचा बताता है, तो या तो हमारे बच्चों के पास कोई उत्तर नहीं होता है कि सनातन धर्म क्या है, इस समय ग्रंथ कितने हैं, हमारे सनातन धर्म में भगवान कौन है, हमारे सनातन में भगवान की महिमा क्या है, हमारे सनातन का उद्देश्य क्या है, यह कब बना, या सनातन धर्म की हमारे जीवन में क्या भूमिका है। जब हमारे बच्चों को पता नहीं होता तो या तो वे बहक जाते हैं, दूसरे मजहबों को स्वीकार कर लेते हैं, या फिर चुप होके मनहीन करके घर लौट आते हैं। इसी बात को दृष्टिकोण में रखते हुए मेरे प्यारे बच्चों, हमने आपके लिए इस पुस्तक में कोशिश कर इतना समावेश किया है कि आपको इतना पता हो जाए कि सनातन धर्म क्या है, इसके कितने ग्रंथ हैं, कितने महापुरुष हो चुके हैं, हमारे तीर्थ स्थल कितने हैं और सनातन धर्म की भूमिका क्या है, सनातन धर्म की अन्य मजहबों से तुलना क्या है। इस पुस्तक को लिखते समय हमने यह ध्यान दिया है कि हमारे सभी पाठकों तक सनातन धर्म की संक्षिप्त और तथ्यपूर्ण जानकारी सभी तक पहुंच सके।